Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज का लेक्चर बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आए हैं Mean का। देखिए, स्टैटिस्टिक्स में ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी आता है, स्कूल एग्जाम्स में भी आता है। हमारे किसी स्टूडेंट ने ये क्वेश्चन हमें सेंड किया है, बड़े ध्यान से देखिए। If mean of first n natural numbers is 5n/9, अगर फर्स्ट n natural numbers का Mean कितना है 5n/9 है, तो बताइए n क्या है। इंटरेस्टिंग है ना, ध्यान से देखिएगा। ये क्वेश्चन अक्सर बच्चे गलत कर देते हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा दिमाग लगा के किया जाए और स्टेप बाय स्टेप किया जाए, बहुत आसान है। देखो, Mean निकालने का फॉर्मूला हमें पता है। पहले तो मैं Mean देखता हूं क्या लिखा हुआ है, बहुत ध्यान से देखना। हमें Mean कितना गिवन है, 5n/9, ये मुझे गिवन है। अब Mean निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, sum of all the terms या फिर sum of all the observations divided by total number of observations. अच्छा, टोटल ऑब्जर्वेशंस तो मेरे पास देखो डिनोमिनेटर में तो यहां पर क्या है, n है। पहली बात तो मैंने समझ ली कि मेरे पास डिनोमिनेटर में n आएगा क्योंकि total number of terms n है। हाँ, ऊपर क्या है, उन्हीं n टर्म्स का टोटल लेना है, सम लेना है। और स्टार्ट कहां से होता है, फर्स्ट से। ये फर्स्ट n natural numbers का मतलब पता क्या है, फर्स्ट n natural numbers होते हैं जैसे start from 1, natural number 1 से स्टार्ट होते हैं, 1 2 3 4 5 6 अप टू n, उन्हीं को ऐड करना है। तो मैं यहां पर ये लूंगा, सम क्या लूंगा, 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस ऐसे ही चलता जाएगा, कहां तक जाएगा, n तक जाएगा। ये मेन स्टेप है यहां का। अच्छा, 1 से लेकर n तक ऐड करने का मैं फिलहाल इसको एक फॉर्मूले की फॉर्म में लिख रहा हूं, इसी वीडियो के एंड में उसका प्रूफ भी करवा दूंगा, ठीक है। लेकिन तब तक आप ध्यान से देखिएगा कि 1 से लेकर n तक जो सम होता है ना, वो होता है n into n plus one by two. याद रख लेना, शॉर्टकट ही है। 1 से लेकर n तक कभी भी ऐड करना हो तो n into n plus one by two होता है। मैं थोड़ा सा एक आइडिया समझा देता हूं इसका मतलब क्या है। मान लो आपने 1 से लेकर अप टू 10 तक ऐड करना है, कि 1 से लेकर 10 तक ऐड कर दो, या तो उंगलियों पे कर लो 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 काउंट करते जाओ, नहीं तो इसी को फॉर्मूला की फॉर्म में क्या लिख सकते हैं, 10 इंटू टेन प्लस वन बाई टू। आप करके देख लेना, 2 से 10 कट जाएगा 5, 5 मल्टीप्लाई 11 कितना होगा, 55। आसान हो जाता है। अब ये तो 10 है, 1 से 100 भी तो हो सकता था। अगर बाई चांस यहाँ पे 1 से 100 होता तो आपने तो एक जीरो ही बढ़ानी थी, यहाँ 100 करते, यहाँ 100 प्लस 1 करते, ये काट के 50 बनता, 50 यहाँ हो जाता, 100 प्लस 1 कितना होता, 101। फिर आप 101 को मल्टीप्लाई कर लेते इधर, तो फाइव जीरो फाइव जीरो आ जाता। तो मतलब देखो कितना आसान है, नहीं तो वन से लेकर हंड्रेड तक कोई ऐड करना आसान थोड़ा है, नहीं कर पाते। खैर यही कंसेप्ट हमने यहां पर यूज किया कि वन से लेकर एन को ऐड करने वाला फॉर्मूला लगा दिया, और इधर फाइव एन बाई नाइन, हाँ एक ये जो डिनोमिनेटर में एन था वो तो अभी भी एज इट इज है, ये देखो वो तो है यहां पर, इसको नहीं भूलना हमने, राइट। अच्छा अब क्या होगा, ये एन और ये एन कैंसिल, ये तो कट गया, तो बना क्या हमारे पास, जो बचा मैं यहां लिख रहा हूं, इधर देखो n plus one by two. Simple mathematical calculation ही करनी है जी, कंसेप्ट तो यूज कर लिया हमने, अभी कंसेप्ट यूज करने वाला तो कुछ रहा ही नहीं, इक्वेशन सॉल्व करनी है, एन की वैल्यू निकालनी है, क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, ये नाइन इधर मल्टीप्लाई होगा तो दोनों टर्म्स के साथ होगा, एन के साथ भी वन के साथ भी, टू इधर मल्टीप्लाई होगा फाइव एन के साथ, तो क्या बनेगा, टेन एन बनेगा जी। कैलकुलेशन देख लो ध्यान से, मैं थोड़ा साइड हो जाता हूं, आप आराम से देखिए। और अब नाइन एन को दूसरी तरफ ले जाइए तो माइनस का हो जाएगा, this implies nine is equal to n, तो एन की वैल्यू कितनी आएगी, नाइन आएगी जी, यानी कि ए ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है, राइट। सॉल्यूशन आपके सामने है। हाँ अभी यहां पर एक मैंने रिजल्ट यूज किया था वन से लेकर एन तक ऐड करने का, ये फॉर्मूला ये किया था ना कि इसकी जगह पर ये कैसे आया, थोड़ा रिलेट करवाते हैं आपको। चलिए ये नोट कर लिया होगा तो मैं आगे कंटिन्यू करता हूं। इसका प्रूफ छोटा सा काम है लेकिन समझना चाहिए, कोई भी कंसेप्ट रहना नहीं चाहिए। देखो एक्चुअल में वन से लेकर एन तक जो काउंटिंग है ना, वन से लेकर एन तक, अगर आप ध्यान से देखोगे ना, ये AP series बन रही है। क्या बन रही है? AP series. क्लास टेंथ में चैप्टर नंबर फाइव है arithmetic progression series. AP series मतलब एरिथमेटिक प्रोग्रेशन सीरीज, तो टेंथ क्लास के सिलेबस में आता है ये। AP series में, अच्छा पहले तो एपी होती क्या है कि जब टर्म्स का आपस में डिफरेंस सेम हो, जैसे वन से टू तक जाते हैं या टू से थ्री तक जाते हैं, थ्री से फोर तक जाते हैं, सब में डिफरेंस कितना है, वन का है, एक एक का गैप है, तो मतलब ये AP series है। जब AP series में आपको फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म दोनों पता हो तो एक्चुअल में फॉर्मूला होता है S N is equal to N over two A plus L.
ये वाला फॉर्मूला उसमें यूज किया था हमने। एन का मतलब होता है total number of terms, A का मतलब होता है value of first term, L का मतलब होता है वैल्यू ऑफ लास्ट टर्म। तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स तो एन है, इसलिए एन का तो एन रहेगा। अब फर्स्ट टर्म कितनी है वन, लास्ट टर्म कितनी है एन। तो यही फॉर्मूला देखो, वन प्लस एन को एन प्लस वन लिख दिया, डिनोमिनेटर में टू। तो मैंने यहां से फॉर्मूला बनाया था, n by two A plus L होता है मेरी लास्ट टर्म, क्योंकि एन थी ना तो n into n plus one by two, इसी से फॉर्मूला बना था, इसी को हमने डायरेक्टली वहां पर यूज कर लिया था। तो आई होप आपको ये कंसेप्ट समझ आया होगा। अगर ये कंसेप्ट समझ आया है, वीडियो पसंद आया है, तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। Thank you so much.